Okay question number twenty nine से जो स्टार्ट है, इसके स्टेटमेंट है फाइंड द लिमिट्स हमें ये फ़ंक्शंस दिए हुए हैं। हमने इनकी लिमिट फाइंड करनी है। Are the functions continuous at the point being approach mean के ये एक्स अप्रोचेस टू जो दिया गया है एक्स अप्रोचेस टू पाई या t approaches to zero means ये जो हमें पॉइंट्स दिए गए हैं तो हमने फाइंड करना है कि क्या ये फ़ंक्शंस जो हैं इस पॉइंट पे कंटिन्यूस हैं कि नहीं, और हम इनके साथ में लिमिट्स भी फाइंड करनी है। ओके स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन से। ए, हमें फ़ंक्शन दिया y equals to question number twenty one नहीं ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी नाइन से। ए, हमें दी गई है limit limit x approaches to pi and sine x minus sine x. हमने सिंपल क्या करना है लिमिट तो दी हुई है हमने ये लिमिट पुट कर देना है हमने फाइंड करना है कि इसकी क्या लिमिट होगी। पॉइंट हमें दिया हुआ है कि पॉइंट ये है x approaches to x naught means को ये पॉइंट दिया हमने इसकी लिमिट फाइंड करनी है इस पॉइंट पे इसकी लिमिट क्या होगी। हमने सिंपल एक्स को पाई पुट कर देना है यहाँ पे भी हमने पाई पुट किया और यहाँ पे भी पाई पुट किया। तो sine pi sine one eighty क्या होता है ज़ीरो होता है जो कि ज़ीरो आ गया साइन पाई माइनस ज़ीरो आ गया फिर दोबारा से साइन पाई आ गया जो कि किसके इक्वल होता है ज़ीरो के। मीन्स के इस फंक्शन की जो लिमिट है वो किसके इक्वल आई है ज़ीरो के। हमने लिमिट तो फाइंड कर ली। अब देखें अब इस पॉइंट पे इसकी लिमिट एग्जिस्ट करती है तो इसका मतलब है फंक्शन कंटिन्यूस है इस पॉइंट पे। जब लिमिट एग्जिस्ट करे तो इसका मतलब यही होता है कि फंक्शन कंटिन्यूस है। अगर लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती तो फंक्शन कंटिन्यूस नहीं होता। तो सिंपली इस पॉइंट पे जब हमने अप्रोच किया हमारे पास लिमिट आ गई तो हम कह सकते हैं function is continuous at x is equal to pi. इस पॉइंट पे at x equal to pi function क्या है हमारा कंटिन्यूस है। ओके <clears throat> अब नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्टी वन ये आप खुद कर लीजिएगा। Limit y approaches to one secant y secant square y minus nine. आप ये देखें इन फंक्शंस में एक चीज़ बुक में भी आप देख सकते हैं ऊपर एक हेडिंग दी गई है हमें कंपोजिट फंक्शंस की। कंपोजिशन फंक्शन का अभी हमने टॉपिक नहीं किया वो मैं आपको करवा देती हूँ, लेकिन अभी आप सिंपली ये देख लें कंपोजिट फंक्शन क्यों लिखा गया है। एक फंक्शन के अंदर फंक्शन अगर दिया जाए ना तो इसको हम कहते हैं कंपोजिट फंक्शन। जैसे अब ये है, यहाँ पे आप देख सकते हैं साइन एक्स के अंदर एक और साइन एक्स है, ठीक है ना, साइन एक्स के अंदर एक और साइन एक्स है, मीन्स फंक्शन के अंदर फंक्शन एक दिया गया है, इसका मतलब होता है कंपोजिट फंक्शन। जैसे आप यहाँ पे देखें सीकेन एक्स के अंदर एक और फंक्शन दिया है, बल्कि दो फंक्शन दिए गए हैं, मतलब अगर फंक्शन के अंदर फंक्शन आ जाए तो उस ऐसे फंक्शन को हम कहते हैं कंपोजिट फंक्शन। जैसे यहाँ पे सीकन एक्स था ना, अब एक्स की जगह एक और फंक्शन लिख दिया और एक्स की जगह क्या लिख दिया, ये पूरा function y secant square y जो भी, तो इस तरह हम इसको बोलते हैं कंपोजिट फंक्शन।
क्वेश्चन नंबर थर्टी हम देख थर्टी टू देखते हैं। Limit x approaches to zero tan pi by four cos sine x power one by three, x की पावर है वन बाई थ्री। हमने इससे इसकी लिमिट फाइंड करनी है, पॉइंट हमें दिया गया है एक्स नोट जो कि ज़ीरो के अप्रोच कर रहा है। हमने यहाँ पे सिंपली एक्स की जगह क्या पुट कर देना है, ज़ीरो। ज़ीरो पुट किया, ज़ीरो के पावर वन बाई थ्री, यहाँ पे आ गया ज़ीरो के power one by three zero के इक्वल ही आता है, साइन ज़ीरो आ गया। टेन पाई बाई फोर इसी तरह आ गया, कोस भी इसी तरह आ गया। आप देखें साइन ज़ीरो, साइन ज़ीरो हमारे पास ज़ीरो के इक्वल होता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे साइन ज़ीरो की जगह ज़ीरो पुट कर दिया जो कि हमारे पास आ गया कोस ज़ीरो। अब आप देखिए कोस ज़ीरो जो होता है, आप कैलकुलेटर से ये सारा कुछ करके देखेंगे। अगर आपको ये ज़ुबानी वैसे ही याद कर लिए, सिंपल वैल्यू है जो आप याद कर लीजिएगा। कोस ज़ीरो वन के इक्वल होता है, साइन ज़ीरो ज़ीरो के इक्वल होता है, साइन वन एटी भी ज़ीरो के इक्वल होता है, इसी तरह cos one eighty minus one के इक्वल होता है। मैं आपको पूरा टेबल दे दूँगी, वहाँ से आप इसकी जो डायरेक्ट वैल्यूज़ हैं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, मीन्स के ज़ीरो पे हम चेक करते हैं, वन पे चेक करते हैं, पाई पे चेक करते हैं, पाई बाई टू पे चेक करते हैं, इन सारे पॉइंट्स का ना आपको मैं एक चार्ट दे दूँगी, आप वो वैल्यूज़ याद कर लीजिएगा। यहाँ पे कोस ज़ीरो की वैल्यू क्या होती है, वन की इक्वल होती है, ठीक है। हमने यहाँ पे वन पुट कर दिया, हमारे पास आ गया टेन पाई बाई फोर आ गया। अब आप कैलकुलेटर से अगर डायरेक्ट इसकी वैल्यू फाइंड कर ले पाई बाई फोर तो अच्छी बात है, पाई बाई फोर अगर आप कैलकुलेटर पे लिख सकते हैं, लेकिन अगर नहीं तो आपको पता है कि पाई किसके इक्वल है, वन एटी के इक्वल है। आपने one eighty divide by four किया कैलकुलेटर में तो आंसर आया टेन फोर्टी फाइव। अब आप कैलकुलेटर में करके देखेंगे आपका आंसर आएगा टेन फोर्टी फाइव जो कि इक्वल आ जाएगा वन के। इसकी लिमिट एग्जिस्ट करती है और वो क्या है वन, तो हम कह देंगे function is continuous at x is equal to zero, ये पॉइंट दिया गया था। इसी तरह क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, limit x approaches to pi by six और ये फंक्शन दिया under root cosecant square x plus five under root three tan x, हमें ये फंक्शन दिया गया है। हमने सिंपल वही तरीका करना है, एक्स की जगह हमने पाई बाई सिक्स पुट कर देना है, यहाँ पे भी पाई बाई सिक्स लिख दिया और यहाँ पे भी पाई बाई सिक्स लिख लिया। यहाँ पे ये कोसिकन एक्स है, अब आपको मैंने पहले ही बताया कोसिकन किसकी इक्वल होता है, वन ओवर साइन के इक्वल, ठीक है। अब यहाँ पे क्या वैल्यू दी गई है, एक्स किसको अप्रोच कर रहा है, पाई बाई सिक्स। आपने पहले नीचे वाले को देखेंगे, ठीक है। साइन एक्स की जगह आपने पाई बाई सिक्स पुट किया जो कि इक्वल आ गया थर्टी के। आपको मैं चार्ट दिखा देती हूँ, उसमें जो साइन थर्टी है वो इक्वल होता है वन ओवर टू के, ठीक है। अगर आप कैलकुलेटर को चेंज करना चाहें, आपने कैलकुलेटर अपना ऑन किया, आपने पहले यहाँ से सेटअप सेलेक्ट करना है मोड, ये आपने यहाँ से कौन सा सिलेक्ट करना है, एंगल, ठीक है। आपने एंगल मीन्स के जो साइन के साथ एक्स आई या कोस के साथ, इसको हम एंगल बोलते हैं ना, हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है नंबर टू एंगल। अब एंगल हमने हमारा किस आ, किस फॉर्म में हमारा आंसर आना चाहिए, हमने क्या दिया डिग्री, हमने वन कर दिया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे जब लिखूँगी ना, ए, क्या लिखना है मैंने, साइन थर्टी, मैंने लिखा साइन थर्टी किसके इक्वल आया, देखिए वन बाई टू के इक्वल आ गया, तो मैंने डायरेक्टली यहाँ पे वन बाई टू लिख दिया, ठीक है।
अब sine thirty one by two के इक्वल है तो यहाँ पे ओवर में था साइन एक्स, तो हमने यहाँ पे ओवर में लिखा जो कि ऊपर चला गया, ये बन गया two cosecant x one over sine x के इक्वल था और जो किसके इक्वल बना, टू के इक्वल आ गया। मीन्स कि हम यहाँ पे टू लगा देंगे और आप देखें यहाँ पे स्केयर है तो हम टू का स्केयर लगेंगे, ठीक है। कोसीकन पाई बाय सिक्स टू के इक्वल आया और टू का हमने यहाँ पे इस फंक्शन के ऊपर स्केयर दिया गया था, इसलिए हमने टू का स्केयर ले लिया। Five under root under root three हमें दिया गया। अब टेन पाई बाय सिक्स की वैल्यू हम उसी तरह फाइंड करेंगे। मैंने यहाँ पे लिखा tan pi by six, pi by six पहले मैं फाइंड करूँगी पाई बाय सिक्स किसके इक्वल होता है, one eighty divided by six thirty, means मैं फाइंड करूँगी टेन थर्टी किसके इक्वल आया है, under root three over three, इसकी वैल्यू है under root three over three. वो मैं आपको टेबल दिखाती हूँ, उसमें भी इसकी वैल्यू डायरेक्ट लिखी गई है। Under root three over three, मैंने यहाँ पे under root three over three लिख दिया है। अब आप देखें जब हमारे पास कोई ऐसी फॉर्म आ जाए ना जैसे under root three over three है, तो जिसके नीचे अंडर रूट नहीं होता ना, हम सिर्फ वो फंक्शन लिख देते हैं। जैसे under root three over three था ना, इसको हमने simply one over under root three लिख दिया। जैसे अगर यहाँ पे हमारे पास होता three over under root three होता ना, तो जिसके ऊपर अंडर रूट नहीं होता ना, हम नीचे वाला स्किप करके सिर्फ ऊपर सिंपली अंडर रूट थ्री लिख देते हैं। देखिए ऊपर सिर्फ थ्री था, अंडर रूट नहीं था, लेकिन नीचे अंडर रूट था, तो हमने इसको इसके इक्वल लिख दिया। इसी तरह ये यहाँ पे नीचे अंडर रूट नहीं था तो इसको हमने इसके इक्वल लिख दिया। ये डायरेक्टली है, अगर मैं आपको सोल्व करके बताऊँ इसको हमने इसके इक्वल कैसे लिख दिया, तो आप देखें अंडर रूट थ्री और थ्री है ना, अंडर रूट थ्री को हम कैसे लिख सकते हैं, इसका मतलब होता है थ्री की power one by two, under root का मतलब यही होता है ना। ये अंडर रूट थ्री किसके इक्वल लिख दिया, थ्री की पावर वन बाई टू, और यहाँ पे हमारे पास है under root three over three, over three है तो ये ओवर थ्री मतलब कि इसकी पावर कुछ नहीं है, वन है। अब मैं जब इसको ऊपर ले जाऊंगी, थ्री की power one by two into three की पावर क्या हो जाती है, माइनस में हो गई ना, माइनस वन। अब इनके कोफिशिएंट सेम है तो मैं इनके पावर्स को मैं ऐड कर सकती हूँ मैथमेटिक्स में। मैं यहाँ पे करती हूँ three one by two, power को ऐड किया, साथ माइनस वन आ गया। अब जब हम इसका एलसीएम लेंगे हमारा आएगा two one minus two, three की पावर, और ये किसके इक्वल आ गया, थ्री की power minus one by two, ठीक है, माइनस वन बाई टू। और इसको जब मैं नीचे ले आई वन ओवर थ्री की पावर वन बाई टू, और इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ, ये किसके इक्वल होता है, अंडर रूट थ्री के। तो इसी वजह से आप देखिए मैंने इसको लिख दिया one over under root three, ठीक है, ये इसके इक्वल आ गया, तो मैंने यहाँ पे one over under root three लिख दिया। अब under root three और अंडर रूट थ्री दोनों कैंसिल हो गए, तो हमारे पास सिंपली फाइव रह गया, फाइव प्लस फोर नाइन, और अंडर रूट नाइन किसके इक्वल होता है, थ्री के। तो ये हमारे पास लिमिट आ गई और इस पॉइंट पे इसकी लिमिट एग्जिस्ट करती है, तो हम कहेंगे function is continuous at x equals to pi by six. ये हो गया क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर।
इसी तरह आप सारे क्वेश्चंस कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री भी सेम वैसा ईजी सा है थर्टी फोर या आपने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन से थर्टी फोर तक सारे इसी तरह फाइंड करने हैं। लिमिट आपने फाइंड की और फिर हमें हमने बताना है कि इस पॉइंट पे जो हमें दिया गया अप्रोच किया गया कंटिन्यूस है कि नहीं। ठीक है तो ऐसे फ़ंक्शंस को आप देखिए, हर एक के अंदर फ़ंक्शन के, इसके एंगल के अंदर एक जगह एक और नया फ़ंक्शन दिया तो मीन ये सारे कंपोजिट फ़ंक्शंस हैं। अब आगे आता है कंटिन्यूस एक्सटेंशन क्वेश्चन दिया गया है, मैं यहाँ पे लिखती हूँ, ये मैंने सोल्व किया है। Continuous extension define g of 3 in a way that extends g of x to be continuous at x equals to 3 means हमने इसकी एक्सटेंशन करनी है इस फ़ंक्शन की। आप देखिए इस फ़ंक्शन पे हमें क्या पॉइंट दिया गया है? थ्री। अगर हम इस फ़ंक्शन में डायरेक्टली थ्री पुट करके देखें ना तो ये क्या आंसर आ जाता है? ज़ीरो ओवर ज़ीरो। तो आपको पता है zero over zero undefined form बन जाती है। तो इन्होंने कहा गया है कि इस फ़ंक्शन को आपने इस तरीके से एक्सटेंड करना है कि जब हम इस पर ये पॉइंट पुट करें ना three x equals to three जब हम पुट करें तो हमारे पास जो फंक्शन है वो कंटिन्यूस हो। मीन्स के उस पॉइंट पे फंक्शन डिसकंटिन्यूस ना हो, इसका मतलब है कि फंक्शन उस पॉइंट पे हमारे पास अनडिफाइंड ना बने, जैसे यहाँ पे बन गए। जब हमने डायरेक्टली पुट किया तब तो हमारे पास फंक्शन अनडिफाइंड हो गया, मतलब कि फंक्शन इस पॉइंट पे डिसकंटिन्यूस आ रहा है। लेकिन क्या है कि आपने इस फंक्शन को ऐसा एक्सटेंड करना है कि इस पॉइंट पे फंक्शन हमारा कंटिन्यूस हो जाए। तो हम कैसे करेंगे? ये आप इस टाइप का क्वेश्चन आप पहले भी कर चुके हैं। X square minus nine over x minus three g of x इसके इक्वल दिया गया है। अब आपको पता है एक्स स्केयर माइनस नाइन को आप एक्स प्लस थ्री और एक्स माइनस थ्री लिख सकते हैं। वो कैसे लिख सकते हैं? यहाँ पे एक्स का स्केयर है माइनस ये थ्री का स्केयर है, इसको आप ऐसे कर सकते हैं x plus three and x minus three. ये मैंने यहीं पे लिख दिया और नीचे एक्स माइनस थ्री ऊपर ये दोनों कैंसिल हो गया, हमारे पास सिंपली आ गया एक्स प्लस थ्री। अब आपने जब इस पर लिमिट अप्लाई की, ठीक है, लिमिट क्या थी किस पॉइंट पे x equal to three, x approaches to three हमने किया और लिमिट अप्लाई के हमारे पास आ गया सिक्स, मतलब इस पर इसकी लिमिट एग्जिस्ट कर रही है। तो इस पॉइंट पे जो हमारा फंक्शन है वो क्या है, कंटिन्यूस है at x equal to three. इसी तरह सेम ये क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, यहाँ पे एक फंक्शन दिया और हमने इसकी एक्सटेंशन किस पॉइंट पे फाइंड करनी है, at t equals to two. आप जब इसमें डायरेक्टली टू पुट करेंगे तो हमारे पास जो आंसर वन डिफाइंड आ जाएगा, ठीक है। इसलिए हमने इसको वही बाय फैक्टराइजेशन किया, फाइव फाइव टू ज़ा टेन होता है तो हमने इसको ऐसे कर दिया t square plus five t minus two t minus ten, और इन दोनों में से हमने टी कॉमन लिया तो ये आ गया, और इन दोनों में से हमने माइनस टू कॉमन लिया तो हमारे पास ये फॉर्म आ गई। अब टी प्लस फाइव को हमने इकट्ठा करके लिख दिया और टी माइनस टू को ऐसे लिख दिया। अब t minus two t minus two cancel हो गया, हमारे पास सिंपली आ गया टी प्लस फाइव। अब हमने किस पे एच टू था ना, यहाँ पे टू पुट किया, मीन्स के लिमिट जो है हमारी टू को अप्रोच कर रही है, तो टी प्लस फाइव जब हमने यहाँ पे टू पुट किया हमारे पास आ गया सेवन, तो मतलब कि फंक्शन कंटिन्यूस हो गया किस पे, at t equals to two. आगे दो क्वेश्चंस के मैं आपको हिंट दे देती हूँ कि वो कैसे करने, वो आप खुद सोल्व करेंगे। जैसे क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन हमें दिया गया एफ ओ वन है और फंक्शन है एस क्यूब माइनस वन और एक्स स्क्वायर माइनस वन। आपको मैं बता देती हूँ कि क्यूब का फार्मूला आपने यहाँ पे क्या पुट करना है, s minus one into s square plus s plus one. ये कैसे आया फार्मूला, जैसे हम अगर जनरली करते हैं क्यूब का फार्मूला हमारे पास होता है a cube minus b cube, और ये किसके इक्वल होता है, ये सिंपली हम पहले क्यूब के बगैर लिखेंगे ए माइनस बी, फिर इंटू ये जो फर्स्ट फंक्शन होता है ए स्क्वेयर कर दिया, प्लस सेकंड फंक्शन प्लस लगाना है, चाहे सेंटर में माइनस है लेकिन आपने यहाँ प्लस लगाना है, प्लस सेकंड फंक्शन का स्क्वायर ले लिया और प्लस सेंटर में इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया ए इंटू बी। तो ये फार्मूला है। अब आप देखें यहाँ पे ए जगह है एस और बी की जगह है वन, तो इसका मतलब यही है s cube minus one cube. तो हमने सिंपली यहाँ पे ये फार्मूला पुट कर दिया। और अगर यहाँ पे हमारे पास ए प्लस बी का क्यूब आ जाता तो हमने लिखना था a plus b into a square, यहाँ पे हमने माइनस लगा देना था, ठीक है। अगर माइनस होगा तो हम यहाँ पे प्लस लगाएंगे और प्लस होगा तो हम यहाँ पे माइनस लगा देंगे। हमने ये फार्मूला पुट करना है और एस स्क्वायर माइनस वन का भी आप फार्मूला पुट कर सकते हैं जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया है, और आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में जो दिया गया है फंक्शन वो ये है एक्स स्क्वायर माइनस सिक्सटीन और x square minus three four और माइनस फोर। अब आप देखें एक्स स्क्वायर माइनस सिक्सटीन का भी आप ये फार्मूला लगा सकते हैं, इसकी जगह आपने ये पुट कर देना है एक्स प्लस फोर और एक्स माइनस फोर। देखिए ये वही फार्मूला है, ये एक्स का स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर, इसको आपने लिख दिया एक्स प्लस फोर और एक्स माइनस फोर लिख दिया, और नीचे वाले का आपने फैक्टराइजेशन की फॉर्म में लिख देना है और उसको आपने सॉल्व कर लेना है, ठीक है। ये हो गए आपके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन से थर्टी एट तक हो गए।